बिग बॉस के घर में इस समय काफी ट्विस्ट चल रहा है। ईशा मालवीय और Vicky Jain का घर से बाहर निकलना एकदम शॉकिंग था। सबको लगता था कि विक्की Ankita की जोड़ी एंड तक रहेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। विक्की और Ankita के रिश्ते में पिछले काफी समय से अनबन चल रही थी और अब जब वो घर से बाहर आ गए हैं तो Ankita को भूल विक्की की पार्टीज शुरू हो गई हैं। विक्की के एविक्शन से Ankita काफी दुखी हुई थी। हालांकि Ankita ने विक्की को साफ तौर पर कहा था कि बाहर जाकर Party मत करना, लेकिन पार्टीज के शौकीन विक्की बीवी की कहां माने, वो तो ईशा और सना के साथ Party करते दिख रहे हैं। विक्की की बहन खुशी जैन ने इन फोटोज को अपनी इंस्टा स्टोरी पर शेयर किया है। पोस्ट पर खुशी ने लिखा, विक्की भाई वापस आ गए हैं। वहीं दूसरी फोटो किसी रेस्टोरेंट की है जिसमें सना रईस खान को देखा जा सकता है और तीसरी फोटो में विक्की को ईशा मालवीय के साथ पोज देते देखा जा सकता है। हालांकि विक्की ने खुद ना फोटो शेयर की ना कोई जानकारी दी। बता दें कि सना और ईशा दोनों ही उनके साथ शो का हिस्सा थी। वो दोनों भी शो से बाहर हो गई हैं। दोनों की विक्की के साथ अच्छी बॉन्डिंग देखने को मिल रही है। सना की विक्की के साथ बॉन्डिंग पर Ankita को थोड़ी दिक्कत भी थी। अब लोग कपल को ट्रोल कर रहे हैं। एक यूजर ने लिखा, Ankita इसलिए खूब रो रही थी ना कि एविक्शन के लिए। दूसरे ने भी यही लिखा, इसलिए Ankita ज्यादा रो रही थी। तीसरे यूजर ने लिखा, विक्की भैया नहीं सुधरेगा। एक यूजर ने लिखा, Ankita जब तक घर में है आप खुल के जियो विक्की भाई। बता दें कि Vicky Jain अपनी रईसी, महंगे Gifts और पार्टीज के लिए इंडस्ट्री में फेमस हैं। बिजनेसमैन विक्की मूल रूप से छत्तीसगढ़ के हैं। छत्तीसगढ़ के रायपुर में एक इंडस्ट्रियल फैमिली में जन्मे विक्की के पिता विनोद कुमार जैन और मां रंजना जैन दोनों ही बिजनेस पर्सनल रहे हैं। विक्की की स्कूलिंग वहीं हुई और आगे वो पुणे के सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी से इकोनॉमिक्स में ग्रेजुएशन हुए। विक्की ने मुंबई में जमुना लाल इंस्टीट्यूट से MBA की डिग्री ली। इसके बाद विक्की ने अपना वुडन कॉल का फैमिली बिजनेस संभालना शुरू किया। वो महावीर इंस्पायर हाउस के मैनेजिंग डायरेक्टर भी हैं। विक्की कंपनी में विज्ञापन और मार्केटिंग जैसा काम संभालते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि इंडस्ट्री में वो एक्टिव कैसे हो गए, तो बता दें कि वो मुंबई टाइगर टीम के मालिक हैं। Mumbai team sports reality entertainment show करवाती है, इसलिए तो इंडस्ट्री में उनके काफी करीबी दोस्त ऐसे हैं जो टीवी व बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं। विक्की की संपत्ति की बात करें तो रिपोर्ट की माने तो वो 100 करोड़ रुपए के आसपास बताई जाती है, जबकि Ankita की संपत्ति 25 करोड़ के आसपास बताई जाती है।
जब वो Ankita से मिले तो वो महंगे महंगे Gifts देकर उन्हें इम्प्रेस करते थे। अपनी रईसी और महंगे Gifts को लेकर वो खूब सुर्खियां बटोरते रहे हैं। लेकिन जब से विक्की बिग बॉस में आए हैं, लोगों की विक्की को लेकर सोच काफी बदली है। लोग उनके Ankita के साथ खराब व्यवहार को लेकर हैरान हैं। वहीं कुछ उन्हें एरोगेंट्स भी कह रहे हैं। वैसे आपको विक्की की पर्सनैलिटी कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
Nari से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो, फेसबुक को लाइक और यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।